क्या हाल है साथियों, मैं विकास तोमर आपके अपने trust channel CollectiveStudyForSuccess पे आप लोगों का स्वागत करता हूं। आज हम लोग देखेंगे ट्वेंटी फर्स्ट फरवरी का currentaffair हिंदी English दोनों ही भाषाओं में। टेलीग्राम चैनल का लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, आप लोग ज्वाइन कर सकते हैं। कोई आप लोग को कांटेक्ट करना है, कोई डाउट है तो nine six five zero three four seven two seven two पर आप लोग कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। ठीक, आज के जो दस मोस्ट इंपॉर्टेंट Topics हैं prelims और मेंस में आ सकते हैं UPSC, UPPSC, BPSC और अदर स्टेट पीसी एग्जामिनेशन में, वो हैं ये सारे जिनको अब हम लोग देखेंगे विस्तार से। और first topic is from general studies paper one, art and culture संबंधित। देखिए U. V. SWAMINATHA IYER, ठीक, U. V. SWAMINATHA IYER जो है ये तमिल के जो है पोएट थे, तमिल लिटरेचर में इनका काफ़ी जो है योगदान रहा है। तो इनकी बर्थ एनिवर्सरी थी अभी, ठीक, तो प्रधानमंत्री जी ने इनको ट्रिब्यूट दिया है। और ये जो है इन्होंने क्लासिकल तमिल लिटरेचर को काफ़ी जो है योगदान कर रहा है। उनको तमिल तथा भी बोला जाता था। तमिल तथा को अगर आप वैसे English में देखो तो तमिल ग्रैंड फादर भी बोला जाता है। ठीक, पाँच दशकों तक इन्होंने बहुत सारा जो है योगदान किया है तमिल में, ये बस याद रखिएगा। क्या नाम है? नाम है U. V. SWAMINATHA IYER. ठीक, ये इनकी पिक्चर है, जरूर देख लीजिएगा। अगला अपना अगला जो टॉपिक है जनरल स्टडीज़ पेपर वन से है, आर्ट एंड कल्चर से वंस अगेन। तो ये है twenty twenty three INTERNATIONAL OLYMPIC COMMITTEE की सेशन होने वाली है भारत में, और भारत में भी कहाँ पर? मुंबई। तो यहाँ पर जो है ऑफिशियली जो है इलेक्ट हो गया है होस्ट मुंबई दो हज़ार तेईस के INTERNATIONAL OLYMPIC COMMITTEE के सेशन के लिए। ठीक, और इसमें ये चीज़ें डिसाइड करी जाएंगी कि भैया होस्ट कंट्री कौन होने वाला है दो हज़ार तीस के विंटर ओलंपिक्स में। ठीक, तो देखो यहाँ पर क्या है कि आपका दो, दो तरीके के ओलंपिक्स होते हैं। ठीक, एक समर ओलंपिक्स होता है जो अभी दो हज़ार बीस वाला कोविड की वजह से दो हज़ार इक्कीस में हुआ जापान में। विंटर ओलंपिक्स अभी चल रहा है बीजिंग में, चाइना में। ठीक, तो चार चार साल बाद दो हज़ार छब्बीस, तीस, जो दो हज़ार चौंतीस, दो हज़ार चौबीस, बताइए आप लोग कमेंट करके कि दो समर और विंटर ओलंपिक्स अगले अब कहाँ कहाँ। दो हज़ार तीस का तो अभी डिसाइड होगा, दो हज़ार तेईस में ये करीबन मई या जून में जो है ये सेशन होगा, भारत में होगा, मुंबई में होगा, ये याद रखिएगा। ठीक, इसमें जो है एक सौ एक वोटिंग मेंबर्स हैं और पैंतालीस ऑनरी मेंबर्स हैं, ये सब लोग आएंगे, वोटिंग करेंगे अपनी। ठीक, इसमें जो ओलंपिक चार्टर है उसको अडॉप्ट करना है, अमेंडमेंट जो भी होना है वो देखा जाएगा। Indian Olympic sorry INTERNATIONAL OLYMPIC COMMITTEE के मेंबर का इलेक्शन होगा, ऑफिस बेयरर कौन से होंगे और होस्ट सिटी जो भी ओलंपिक्स के होने वाले वो सारे निर्णय इसी सेशन में किए जाएंगे। भारत में हो रहा है मुंबई, प्लीज़ याद रखिएगा, जरूर क्वेश्चन ये पूछा जाएगा। और भारत में कई वर्षों बाद, ठीक, फर्स्ट टाइम कहाँ हुआ था? नाइनटीन एटी थ्री में हुआ था, अब ये सेकंड टाइम हो रहा है दो हज़ार तेईस में हो रहा है। ठीक, तो कितने साल हो गए? चालीस साल हो गए।
Our next topic is from general studies paper three, economy संबंधित है, public electric vehicle charging infrastructure. आप लोग को याद आ रहा है, ये मैंने आप लोग को करंट अफेयर में पढ़ाया था, ठीक। तो फिर से एक बार रिवीजन तरीके हो जाएगा। यहाँ पर मिनिस्ट्री ऑफ पावर ने अभी कुछ गाइडलाइंस निकाली थी, क्या मानक रहेंगे, इलेक्ट्रिक व्हीकल चार्जिंग कौन लगा सकता है, क्या इंफ्रास्ट्रक्चर रहेगा, क्या प्राइस पैसे रहेंगे, क्या रिवेन्यू शेयरिंग मॉडल रहेगा, क्या टैरिफ रहेगा, वो सारी चीज़ें इन्होंने चौदह जनवरी के आसपास हम लोग का पंद्रह या सोलह को आया होगा करंट अफेयर, उसमें हमने एक करा था इसको, ठीक। वही सारी चीज़ें हैं कि कोई इंडिविजुअल भी इसको लगा सकता है अपने घर में, जो इलेक्ट्रिक सिटी के जो कनेक्शन है उसके थ्रू भी चार्ज कर सकता है, ठीक। इलेक्ट्रॉनिक व्हीकल जो है चार्जिंग स्टेशन लगा सकता है, पब्लिक में भी आ, लोग कोई लगा सकते हैं तो लगाना चाहते हैं तो वो भी लगा सकते हैं। लैंड यूज़ का जो है कुछ रेवेन्यू शेयरिंग मॉडल होगा, मान लीजिए गवर्नमेंट भी हो गई और आप भी मतलब सार्वजनिक रूप से लगाना चाहते हैं पब्लिकली इलेक्ट्रॉनिक व्हीकल चार्जिंग, लगाइए, दोनों लोग के बीच में रेवेन्यू शेयरिंग हो जाएगी। मान लीजिए सौ रुपये कमाए तो जो समझौता हुआ, एग्रीमेंट हुआ, उसके अनुसार जो है जो भी है, मान लीजिए एट्टी ट्वेंटी हुआ या twenty eighty six eighty twenty या सिक्सटी फोर्टी what ever, तो उसका जो भी रेवेन्यू आएगा उसकी शेयरिंग हो जाएगी समझौते के अनुसार, ठीक। तो यही सारी चीज़ें फिर इसमें बताई गई हैं टेक्निकल और ये सब लोग जो है अब इसमें कोई भी लगा सकता है पब्लिकली भी, लेकिन वही है मानदंड और जो स्टैंडर्ड है उनको जो है आपको पूरा करना पड़ेगा, ठीक। और next topic is from general studies paper two, international relation संबंधित। देखिए Guantanamo Bay detention camp, ठीक, ये इसका मैप देख लीजिए यहाँ पर, ये मैप है आपका क्यूबा का, ठीक, क्यूबा, क्यूबा की कैपिटल हवाना, लेकिन इसके बिल्कुल इधर आप ईस्ट में आओगे तो यहाँ पे ग्वाटानामो करके एक यूएस का नेवल बेस है, समझ में आ रहा है, ये यूएसए का है, ये क्यूबा में नहीं है, ठीक। और इसको ओपन किया था जब दो हज़ार में जो है वर्ल्ड ट्रेड सेंटर इन सब पे, सबके ऊपर जो है ये अलकायदा ने जब टेररिस्ट अटैक कर दिया, और तो उसके वजह से कई लोग को डिटेन करके यूएसए में नहीं यहाँ रखा जाता था, ठीक। तो अब इसको धीरे धीरे जो है बिडेन जो है क्या कर रहा है, इसको ख़त्म करने की कोशिश कर रहे हैं। जो लोग हैं, कई लोग को जिनको डिटेन किया गया था, हिरासत में लिया गया था, उनको अब छोड़ भी दिया गया है। जो लोग बचे हैं उनको निकाल कर, हटा कर और फिर उसको जो है ख़त्म कर देंगे, इसको नेवल बेस को, मतलब जेल की तरह जो ये चल रहा है यहाँ पे काम, ये ख़त्म हो जाएगा, ठीक। और ये जो है आपका जॉर्ज डब्ल्यू बुश के टाइम पे चालू हुआ था, वहीं टेरर, वॉर ऑन टेरर जो था उसके ऊपर, मतलब जो लोग भी जिनके ऊपर सस्पिशन था सबको यहीं रखा जाता था। बहुत ज़्यादा टॉर्चर भी यहाँ पे किया गया। एमनेस्टी इंटरनेशनल करके एक इंटरनेशनल एनजीओ है, गैर सरकारी संगठन है, जो कि ह्यूमन राइट्स के लिए, मानव अधिकार के लिए जो है काम करता है। उसने ये कहा भी था कि यहाँ पर बहुत ही ज़्यादा अमेरिकन ने जो है अत्याचार किया था, ठीक है ना, सिर्फ धर्म के नाम पर और जो है कई सस्पिशन के नाम पर जो है ज़बरदस्त बहुत बहुत टॉर्चर करते थे, ठीक। तो चलिए कोई वो तो चलो ये हमने टॉपिक तो यहाँ कवर कर लिया। मैपिंग देख लेते हैं। देखो यहाँ पर एक केमन आइलैंड्स भी है जो कि यूके यानी कि यूनाइटेड किंगडम की ब्रिटिश की ओशियन ओवरसीज टेरिटरी है, ठीक। गल्फ ऑफ मैक्सिको यहाँ पर हो गया, यूकाटन चैनल यहाँ पे हो गया, हवाना ये आपका क्यूबा की जो है बहामाज हो गया, ठीक। हाइती देखिए यहाँ पर है। तो मैपिंग प्लीज़ ज़रूर करिए, मैपिंग से क्वेश्चन ज़रूर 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 आएगा, ठीक। 280 लोग यहाँ डिटेन किए गए थे जनवरी 2002 से, जिनमें से 231 लोगों को रिहा कर दिया गया, उनतालीस लोग अभी हैं और 9 लोग तो कस्टडी में उनकी मौत हो गई, ठीक। इसको गिटमो और ये सब भी बोलते हैं, नॉट वेरी इंपॉर्टेंट। और next topic is general studies paper three, disaster management. देखिए रियर कार में बैठता है कोई तो रियर सीट बेल्ट हम लोग को लगता है कि लगाने की जरूरत ही नहीं है, लगानी चाहिए, और हमारा जो लॉ है उसमें ये अनिवार्य भी है, ठीक है ना। सेंट्रल मोटर व्हीकल रूल्स जो है उसमें रूल नंबर 138 सब क्लॉज 3 के अंतर्गत ये कहा जाता है कि जो भी पर्सन जो फ्रंट रो में बैठे हुए हैं कार में और जो लोग जो है पीछे तो बैठे लेकिन फ्रंट की तरफ फेस कर रहे हैं, समझ में आ रही बात, तो उनको जो है सीट बेल्ट लगाना अनिवार्य है, और अगर नहीं लगाते हैं तो हज़ार रुपये का फाइन लगेगा, ठीक। वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन ने ये कहा भी है कि रियर सीट बेल्ट ना लगाने की वजह से पूरे वर्ल्ड में जो है अगर हम seat belt rear seat belt वाले लोग भी लगाएं तो 25% जो है रियर सीट पैसेंजर बैठा हुआ उसकी डेथ को हम रोक सकते हैं। साथ ही साथ ये देखा गया है कि आगे वाला तो सीट बेल्ट लगाता है लेकिन पीछे वाले जो रियर उसमें बैठे हुए हैं वो नहीं लगाते हैं। तो जब कभी भी आगे से मान लीजिए लड़ी गाड़ी, तो ये पीछे वाले क्योंकि खुले हुए हैं बिल्कुल, ठीक, तो ये जाके लड़ते हैं तो फ्रंट वाला जो बैठा होता है उसकी मौत हो जाती है पीछे वाले के सीट बेल्ट ना बांधने की वजह से। समझ में आ रही बात? और इसमें कोई वो नहीं है कि यार हम गाड़ी में बैठे हैं तो हमें सीट बेल्ट लगाएंगे तो हम कुछ छोटे हो जाएंगे। सुरक्षा के लिए है, ज़रूरी है, आप कोई भी आपदा जो है बता कर नहीं आती है, इसीलिए ये दिया गया, एक सिक्योरिटी नेट की तरह होता है, ठीक। तो ये सारी चीज़ें हैं और गवर्नमेंट ने अभी ये इसलिए था news में क्योंकि उन्होंने कहा है कि मस्ट है वाई शेप्ड वाली सी, सीट बेल्ट जो है लगाना, ठीक, वाई शेप्ड के लिए इन्होंने यहाँ पर जोर दिया है। Our next topic is general studies paper one, art and culture संबंधित है। देखिए central advisory board on culture, central क्या संस्कृति पर केंद्रीय सलाहकार बोर्ड, ये जो आपका संस्कृति मंत्रालय उसके अंतर्गत आता है। किसे एक मेंबर की तरह अपॉइंट किया गया है? सुधा रघुनाथन, ठीक, सुधा रघुनाथन जी को जो है यहाँ पर एक मेंबर के तौर पे यहाँ पे central advisory board on culture पे जो है यहाँ पे नियुक्त किया गया है, अपॉइंट किया गया है, ठीक। और ये भाई देखिए क्या है कि नीतिगत कुछ ना सलाह वलाह देंगी, ये सारी चीज़ें हैं। और इसमें क्या कल्चर मिनिस्टर को बताएंगी, क्या प्रोग्राम होना चाहिए, डिफरेंट लेवल पे क्या क्या क्रिएटिविटी रचनात्मक तरीके से हम कर सकते हैं, पार्टिसिपेटिव प्रोसेस इनका रहता है डिसीजन मेकिंग में, डिफरेंट आइडियाज़, इंटरेस्ट, ये सारे कुछ जो भी कल्चर संबंधित हैं वो बताते हैं वहाँ पर, ठीक। मेंबर का और काम क्या होगा, नाम ही देखो क्या है, central advisory board on culture, advise करना है, ठीक। अच्छा, इसका जो अध्यक्ष होता है वो ministry of culture, minister of culture होता है, ठीक। संस्कृति जो मंत्री होते हैं वो ही जो है इसके हेड होते हैं इस बोर्ड Central advisory board on culture के हेड वो होते हैं, ठीक, जो भी कल्चर के मंत्री हैं। कौन है इस समय कमेंट करंट कर, कमेंट करके जरूर बताएं। और next topic is from general studies paper three, environment से संबंधित। देखिए मॉथ, मॉथ मतलब पतंगे, ठीक है ना, पतंगे थोड़ी यहाँ पे फोटो दिखा देता हूँ, आसानी हो जाएगी समझने में, ठीक। ये लोग जो हैं, ये जो पतंगे हैं, ये ज़्यादातर रात में निकलते हैं, देखा होगा आपने, लाइट जल रही है उसके इर्द गिर्द घूमते रहते हैं, ये सारी चीज़ें। अभी तक जो मेन धारणा ये थी कि परागण के लिए यानी कि पॉलिनेशन के लिए सिर्फ दिन में जो चिड़िया होती हैं, बीज होती हैं, बटरफ्लाइज होती हैं, ये सब लोग जो है परागण के तरीके से देखी जाती हैं, ठीक। पराग को यानी कि पॉलन को एक पेड़ से दूसरे के जाके पॉलिनेशन कराती हैं। लेकिन अभी एक नई रिसर्च हुई है, उसमें ये बताया गया कि हमारा जो हिमालयन इकोसिस्टम है नॉर्थ ईस्ट भारत में, ठीक, उत्तर पूर्वी भारत में, वहाँ पर study में देखा गया है कि इक्यानवे स्पीशीज़ मॉथ की जो कि रात वाली होती हैं, ठीक है ना, नॉक्टर्नल होती हैं, निशाचर परागण वो भी पॉलिनेशन करती हैं, उनका भी एक सिग्निफिकेंस है, महत्व है, ठीक। तो उन्होंने ये बताया कि इक्कीस फैमिली जो सिक्किम और अरुणाचल प्रदेश में आपका वो लोग भी मॉथ भी जो है एक परागण की तरीके से काम करते हैं, ठीक। तो एक नई study है और ये साइंटिफिक रिपोर्ट में अभी पब्लिश भी किया गया, नेचर ग्रुप की ही जनरल है। इक्यानवे स्पीशीज़ और कुछ स्पीशीज़ का नाम भी बताए गए हैं मॉथ के, जैसे कि टेलीफासा एसपी और कुक्यू कुकुलिया एसपी, ठीक, और जियोमेट्रिडाए और Erebidae, tiger moth, lichen moth, ठीक। तो ये सारी जो है हिमालयन रीजन में और सिक्किम और अरुणाचल प्रदेश में भी हुई थी। तो तो अगर आपसे मान लीजिए वहाँ पे क्वेश्चन पूछता है कि जो पॉलिनेशन है या फिर जो परागण है वो सिर्फ और सिर्फ जो है डायर्नल यानी कि दैनिक यानी यानी कि दिन वाले जो बटरफ्लाई या फिर बी होते हैं, ठीक, मधुमक्खी वहीं करते हैं, तो नहीं, ऐसा नहीं है, मॉथ भी करते हैं जो कि एक निशाचर होते हैं, नॉक्टर्नल होते हैं, ठीक। तो ये चीज़ें ध्यान रखिएगा। मॉथ जो है ये पैराफाइलेटिक ग्रुप ऑफ इंसेक्ट होते हैं, कीड़े मकोड़े होते हैं, जो कि that includes all the member of order Lepidoptera, not that are not butterfly, ठीक। तो बटरफ्लाई नहीं होते हैं, इतना ध्यान रखना, ठीक। सारे जितने भी लेपिडोप्टेरा वाले जितने भी ऑर्डर के जो लोग मेंबर होते हैं वो सारे के सारे जो है मॉथ आते हैं, बस इसमें जो है आपका बटरफ्लाई नहीं आती है, क्योंकि बटरफ्लाई मोनोफाइलेटिक होती है और ये पैराफाइलेटिक होते हैं। थोड़ा सा टेक्निकल है, मे बी क्वेश्चन पूछ सकता है, तो एक बार पढ़ा होगा तो वहाँ पे आइडेंटिफाई कर ले जाओगे, दैट इज़ मोर इंपॉर्टेंट, ठीक। अगला जो हमारा topic general studies paper two polity and governance health से संबंधित है। देखिए ईट राइट कैंपस जो हमारा food safety and standards authority of India है, वो ये ये कैंपेन चलाता है। क्या? ईट राइट कैंपस, मतलब कोई ऐसी खाने पीने की जगहें हैं, ठीक, जो कि अच्छा खाना दे रहे हैं, तो उनको जो है ईट राइट कैंपस के जो है खिताब से नवाजा जाता है F S S A I के द्वारा, ठीक। और यही काम अभी हुआ है दिल्ली में चार पुलिस स्टेशन के साथ में, ठीक। जो चार पुलिस स्टेशन है कौन कौन से? बारह खंबा, ठीक, तिलक मार्ग पुलिस स्टेशन, कनॉट प्लेस और मंदिर मार्ग। तो ये सब में जो है बढ़िया उनकी कैंटीन में या फिर मेस में पुलिस पर्सनल्स को बहुत ही न्यूट्रिशियस, ठीक, पोषण युक्त और होलसम मील दी जा रही थी, इसीलिए ईट राइट कैंपस के खिताब से इनको नवाजा गया है, ठीक। कौन कौन से हैं वो भी बता दिए हैं। और ये स्कीम 2017 से चालू हुई थी। कॉलेजेस हॉस्टल्स में भी ये चीज़ देखी जाती हैं, सेवरल गवर्नमेंट इंस्टीट्यूशंस में देखा जाता है, ठीक। Eat right India is a flagship mission of F S S A I, जो कि एक वैधानिक निकाय है मिनिस्ट्री ऑफ हेल्थ के अंतर्गत, स्वास्थ्य मंत्रालय के अंतर्गत आता है। और इसमें एम यही है कि भाई साहब जो भी नागरिक हैं भारत देश के, उनको न्यूट्रिशन यानी कि पोषण युक्त मील मिले और जो लाइफ स्टाइल डिजीज़ेज़ हैं, जैसे मोटापा है, आपका डायबिटीज़ है, ठीक, जो उल्टा सीधा खाने की वजह से हो जाती है, वो वाली जो बीमारियाँ विकार ना हो, ठीक। दिल्ली गवर्नमेंट ने जो है डिपार्टमेंट ऑफ फूड सेफ्टी ने ये इम्प्लीमेंट किया था और बढ़िया है, उनका भी एक प्रोग्राम है सेहतमंद दिल्ली, उसके अंतर्गत जो है ईट राइट कैंपस ये डेजिग्नेट किए गए हैं, ठीक। अच्छा है, याद करिए इसको, थोड़ा सा समझिए कौन बता रहा है, कौन सा इंस्टीट्यूशन है, किस मंत्रालय के अंतर्गत आता है, ये सारी चीज़ें, ठीक। अगर आप लोग हम लोग को लगातार फॉलो कर रहे हैं तो एक बात तो आप समझ चुके होंगे, करंट अफेयर के लिए CollectiveStudyForSuccess के अलावा और कहीं जाने की जरूरत नहीं है। यहाँ पे एक बहुत ही मैं यूनिक तरीके से पढ़ाता हूँ। मैं क्या करता हूँ कि करंट अफेयर और उसके बैकग्राउंड से संबंधित जो भी जनरल स्टडीज़ है, सामान्य ज्ञान है, वो जो है उसको जो है मैं पूरा चीज़ कवर कर देता हूँ। और ये चीज़ ज़रूरी भी है इस समय, क्यों? क्योंकि ज़्यादातर पेपर का पैटर्न क्या है कि वो करंट अफेयर से लिंक करके जनरल स्टडीज़ के क्वेश्चन पूछता है। तो आपने करंट अफेयर पढ़ लिया, जनरल स्टडीज़ भी पढ़ लिया, facts कॉन्सेप्ट सब पढ़ लिए, तो फिर बचा क्या, ठीक। तो किताबी कीड़े बनने से अच्छा है इस पैटर्न को जो फॉलो करें और CollectiveStudyForSuccess current affair के लिए वन स्टॉप डेस्टिनेशन है, ठीक। Our next topic is from general studies paper three, science and technology संबंधित। देखिए एक्टिव गैलेक्टिक न्यूक्लियाई, सक्रिय गैलेक्टिक नाभिक, ठीक। अब इसमें यहाँ पे देखा गया कि बहुत बड़ा ब्लैक होल है, ह्यूज ब्लैक होल, ठीक। और ऐसी एक आकाश गंगा में देखा गया, जैसे हमारी जो मिल्की वे गैलेक्सी है, आकाश गंगा है, उसी के बराबर साइज़ की है। उसके जो अगर आप सेंटर में देखो तो एक ह्यूज ब्लैक होल है, ठीक। और उसके इर्द गिर्द जो है आपका कॉस्मिक डस्ट और गैस ने उसको सराउंड कर रखा है, ठीक। और ये पूरा जो शेप लगता है ये डोनट की तरह लगता है। डोनट एक खाने पीने की चीज़ होती है, देखा होगा आपने, ठीक। तो मीठे सा होता है, चॉकलेट टाइप का, मुझे बहुत बेकार लगता है, खैर जो भी है, तो ये बच्चों को बहुत पसंद है, ठीक, और महिलाओं को भी। तो इसमें देखिए ऑब्जर्वेशन शोइंग अ रफली डोनट शेप्ड क्लाउड होता है, बीच में बड़ा सा एक ब्लैक होल हो गया और जो है उसके किनारे किनारे जो है कॉस्मिक डस्ट और गैस होती है, ठीक। तो ये साइंटिस्ट ने भी देखा है और ये क्लियरिटी दिखता है कि यूनिवर्स का मोस्ट एनर्जेटिक ऑब्जेक्ट, ठीक है ना, यूनिवर्स का मोस्ट एनर्जेटिक ऑब्जेक्ट इसे बोला जाता है। और इसको हम लोग ने पहले पढ़ा भी है हमारे currentaffairs में। अगर आप लगातार नवंबर से हमारा देख रहे हो तो आपको पता होगा कि हमने इस गैलेक्सी का नाम पढ़ा था मैसियर 77, जिसमें कि सुपर मैसिव ब्लैक होल है। ब्लैक होल में आपको बताया था मैंने तब कि इसमें बहुत ही ज़्यादा गुरुत्वाकर्षण होता है, ग्रेविटेशन होता है, इतना ज़्यादा होता है कि लाइट भी को भी जो है ये अपने अंदर खींच लेता है, इसलिए प्रकाश भी नहीं दिखता और काला दिखता है, ये ब्लैक होल इसलिए बोला जाता है इसे, ठीक। और ये प्रिडिक्शन जो है ये किया गया था तीन डेकेड एगो पहले, जो है तीन दशक पहले, और इसको जो है एक्टिव गैलेक्टिक न्यूक्लियाई बोलते हैं, ठीक। ये जो है प्लेसेस उसके सेंटर में, लार्ज गैलेक्सीज के सेंटर में होता है, काफ़ी चमकीला होता है और कई सारी जो बिलियंस ऑफ स्टार्स हैं उनसे ज़्यादा चमकता है ये, ठीक। और इसमें जो है बिग बैंग इवेंट के टाइम पे, जो बिग बैंग इवेंट अगर मान लो आपसे पूछ ले कि कितने साल पहले हुआ था, तो 13.8 बिलियन ईयर्स अगो हुआ था, ठीक। तो उस समय जो यूनिवर्स की मोस्ट एनर्जेटिक आउटबर्स्ट हुआ था उसमें जब जितनी जो है लाइट बनी थी उतनी लाइट जो है इसमें आपको दिखती है, किसमें, एक्टिव गैलेक्टिक न्यूक्लियाई में। एनर्जी जो है वो राइज होती है from gas violently falling into super massive, ठीक। एनर्जी राइज होती है फिर गैस से और फिर ये फिर ब्लैक होल में चली जाती है, ठीक। इसीलिए जो इसके किनारे किनारे जो है डस्ट बना रहता है टाइनी पार्टिकल का, रॉक और सूट का। सूट क्या होता है, ब्लैक सूट, और ये देखा होगा आपने सूट की बात हो रही है, वाला सूट नहीं, ठीक। और ये ज़्यादातर हाइड्रोजन गैस की होता है। मैसियर 77, इसको एन जी सी 1068 भी बोलते हैं या फिर स्क्विड गैलेक्सी भी बोलते हैं। ये हमसे कितना दूर है, 47 मिलियन लाइट ईयर्स, ठीक। एक लाइट ईयर का डिस्टेंस कितना कवर करता है, 9.5 ट्रिलियन किलोमीटर, ठीक। एक लाइट ईयर क्या होता है कि लाइट की स्पीड से एक साल में कितना डिस्टेंस कवर होगा उसको हम लाइट ईयर बोलते हैं। तो ये करीबन हमसे कितना दूर है, 9.5 ट्रिलियन किलोमीटर दूर है from the earth in the कॉन्स्टि। और ये कॉन्स्टलेशन कौन सा है, ये है सीटस, ठीक। ये जो कॉन्स्टलेशन है, नक्षत्र है, ये सीटस है, सेटुस भी बोल सकते हैं इसे। ये सुपर मैसिव ब्लैक होल है जिसका मास करीबन 1 करोड़ टाइम ज़्यादा है हमारे अपने सूरज से, ठीक। तो ये कुछ फैक्ट हैं मैसियर 77, इसको क्या क्या बोलते हैं, ये सारी चीज़ ध्यान रखना। और गैलेक्टिव, एक्टिव गैलेक्टिव, गैलेक्टिक न्यूक्लियाई बोला जाता है। मैसियर 77, स्क्विड गैलेक्सी, ये सारी चीज़ें, ठीक। अब next topic is from general studies paper 3 economics. देखिए किसान ड्रोन, अभी प्रधानमंत्री जी ने सौ किसान ड्रोन जो है अलग अलग शहरों में, ठीक, उनको फ्लैग ऑफ किया, उन्होंने वर्चुअली किया, अलग अलग शहरों में एक साथ तो हो नहीं सकते वो, तो टाउन ऑफ india कई जगह जो है, और इससे स्प्रे कराया उन्होंने पेस्टिसाइड को फार्म्स पर, खेतों पर, ठीक। और उन्होंने एड्रेस किया, वर्चुअली एड्रेस किया इसको मानेसर में बैठ के, जहाँ पर उन्होंने ड्रोन किसान यात्रा को जो है फ्लैग ऑफ किया। इसमें किसान ड्रोन है, ठीक, जैसे ही देखिए यहाँ पे देख रहे होंगे आप पिक्चर, इन्होंने कई जगह वो लगे हुए हैं, हर जगह इन्होंने देखा ड्रोन उड़ रहा है, कीटनाशक फेंक रहा है, ठीक। इससे जो है हम और भी काम करेंगे, जैसे कि न्यूट्रिएंट्स कुछ डालने हैं, उर्वरक डालने हैं, इंसेक्टिसाइड डालने हैं, कीटनाशक डालना है, जो लैंड रिकॉर्ड्स हैं, भूमि को जो है डिजिटलाइजेशन करना है, अभिलेखों को, ठीक। और उसके अलावा क्रॉप का असेसमेंट, मूल्यांकन करना है। कभी कभी होता है ना फसल बीमा योजना के अंतर्गत कि मूल्यांकन कितने क्रॉप खराब खराब हुई या क्या हुआ। साथ ही साथ इसका एम यह है कि केमिकल फ्री नेशनल फार्मिंग करना है। अब पेस्टिसाइड ऊपर फेंक रहे हैं और इंसेक्टिसाइड फेंक रहे हैं तो केमिकल फ्री कैसे हुआ? तो चलिए जो भी है, तो ये चीज़ यहाँ पर इन्होंने बताई है। और बजट स्पीच में हमारे निर्मला सीतारमन जी ने बोला भी था कि केमिकल फ्री नेचुरल फार्मिंग को बढ़ावा देना है। और ज़्यादातर ये बजट वाले वीडियो मैंने बताया भी है, जो गंगा रिवर है उससे जो है आपके दाएं बाएं पाँच किलोमीटर तक, ठीक, पहले फोकस है कि उन ए, इन इस जो है एरिया को अपने केमिकल फ्री नेचुरल फार्मिंग को यहाँ पर बढ़ावा देना है। पहले फेज़ में, पहले स्टेज में इस पर बढ़ावा दे रहे हैं। तो इसी के साथ में आज हम लोग का सेशन खत्म होता है। देखिए आज समरी क्विक रिवीजन कर लेते हैं। यहाँ पे U. V. SWAMINATHA IYER इनका बर्थडे था, ये तमिल स्कॉलर है, ठीक, इनको तथा भी बोला जाता है, तमिल तथा मतलब ग्रैंडफादर। 2023 INTERNATIONAL OLYMPIC COMMITTEE SESSION जो है मुंबई में होगा। PUBLIC ELECTRIC VEHICLE CHARGING INFRASTRUCTURE, इसमें यही मिनिस्ट्री ऑफ पावर ने जो है गाइडलाइंस निकाली है। GUANTANAMO BAY DETENTION CAMP, ये यूएस की ओवरसीज टेरिटरी है, आपका क्यूबा के पूर्वी हिस्से में है, ठीक है ना। आपका जब वर्ल्ड ट्रेड सेंटर पर हमला हुआ था 2000 में, उसके बाद यहाँ पर उन्होंने डिटेंशन सेंटर बनाया था हिरासत के लिए। रियर सीट बेल्ट जो है लॉ के अंतर्गत बोला गया है कि ज़रूरी है, और गवर्नमेंट ने बोला है कि जितने भी ऑटोमोबाइल सेक्टर वाले हैं वो सब वाई शेप्ड सीट बेल्ट को बढ़ावा दें, ठीक। CENTRAL ADVISORY BOARD ON CULTURE में एक मेंबर नई जोड़ी गई रघुनाथन जी, ठीक। तो इनको और इस जो एडवाइजरी बोर्ड के जो हेड होते हैं वो कौन होते हैं, जो भी संस्कृति मंत्री होते हैं वो। मॉथ यानी कि पतंगे, ये क्या होते हैं, ये पॉलिनेशन यानी कि परागण में भी इनका भी महत्व होता है। ये चीज़ अभी study में देखी गई है। पहले ही माना जाता था कि जो दिन में, क्योंकि पतंगे जो होते हैं ये निशाचर होते हैं, नॉक्टर्नल होते हैं, और ये सोचा था कि नॉक्टर्नल नहीं करते हैं पॉलिनेशन, बट ऐसा नहीं है, ये भी करते हैं। जैसे कि बी यानी कि मधुमक्खी और बटरफ्लाई करती हैं दिन में, वैसे ये भी करते हैं। ईट राइट कैंपस, ये एफ एस एस ए आई की जो है एक स्कीम है, एक प्रोग्राम है, कैंपेन है, जिसमें गवर्नमेंट के संस्थान, कॉलेज, यूनिवर्सिटी, ये सब लोग जो है अच्छा खाना खिलाते हैं तो उनको दिया जाता है। अभी दिल्ली के चार पुलिस स्टेशन को ये चीज़ दी गई है। बारह खम्बा हो गया, मंदिर मार्ग हो गया, ठीक, कनॉट प्लेस हो गया और एक और जो पुलिस स्टेशन है, इन सब में कैंटीन मेस में अच्छा खाना दिया जाता है, पोषण युक्त खाना दिया जाता है, इसलिए इसको ईट राइट कैंपेन की किताब से नवाजा गया है। एक्टिव न्यूक्लियाई जो आपका गैलेक्टिक न्यूक्लियाई है, ये इसमें बीच में एक ब्लैक होल होता है बहुत बड़ा, और उसके इर्द गिर्द जो है क्लाउड होता है और गैसेस इसमें होती हैं, डोनट की तरह दिखता है, ठीक। ये मैसियर मैसियर गैलेक्सी जो है आपकी आकाशगंगा सतहत्तर में पाया जाता है। ये भारत सॉरी अर्थ से जो है 47 मिलियन लाइट ईयर्स दूर है, ठीक, करीबन साढ़े नौ ट्रिलियन किलोमीटर दूर है हमसे। किसान ड्रोन, सिंपल सी बात है, किसान जो है फार्मिंग में ड्रोन का उपयोग किया जा रहा है, कीटनाशक फेंकने के लिए, उर्वरक फेंकने के लिए, डालने के लिए, उसका ज़मीन का अभिलेख जो है उसको डिजिटलाइज करने के लिए, मूल ज़मीन का क्रॉप का जो है मूल्यांकन करने के लिए, इन सब कामों के लिए, ठीक। तो कैसा लगा आज का सेशन आप लोगों को? अगर पसंद आता तो प्लीज़ आप अपने चैनल को बढ़ावा दीजिए, क्योंकि ये इससे बहुत हमें motivation मिलता है और आपका सपोर्ट भी हमें इसके लिए चाहिए और ये आपके लिए भी बेहतर है और ज़्यादा से ज़्यादा मैं और अच्छा काम करने की कोशिश करूँगा, ठीक। और कोई डाउट है तो आप लोग जो है nine six five zero three four seven two seven two पे कॉल कर सकते हैं। चलिए कल फिर से मुलाकात होगी सुबह छः बजे, तब तक के लिए आप लोग से लेते हैं अलविदा। जय हिंद, जय Bharat, all the very best है, वंदे वंदे मातरम।